Hello friends, welcome to my channel Learning Skill. I am Jyoti Sikka and today we will discuss organisation standards. Organisation standards, इसको हम हिंदी में संगठन के मानक भी बोलते हैं। मतलब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जो स्टैंडर्ड्स होते हैं, जो बेसिक रूल्स, पॉलिसीज, रेगुलेशंस होते हैं। Standards of staff appearance in retail. वैसे तो Organisation standards बहुत सारे होते हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे स्टाफ अपीयरेंस पर सिर्फ। <clears throat> So let's start. इसमें मैंने हिंदी में भी लिखा है, Retail में कर्मचारियों की उपस्थिति के मानक। मतलब Retail में जो कर्मचारी हैं उनकी पोजीशन, उनकी उपस्थिति किस तरह से होनी चाहिए। Standards of staff appearance in retail. All officers and staff have a personal responsibility to maintain the standard of appearance in an organization. तो सभी स्टाफ मेंबर्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है पर्सनली कि वो ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करें। मतलब किस तरह से आपको ड्रेसअप होना है, जो भी आपके नॉर्म्स हों उसके अकॉर्डिंग। जैसे इसका एक लाइव एग्जांपल है, जैसे मैकडी में अगर आप जाते हैं तो सबका ड्रेस कोड जो है वो रेड कलर का उनका टी शर्ट होता है। तो ये सब क्या है, उनके स्टैंडर्ड्स हैं। For organization brands, the professionalization of job role, creation of a sense of organizational identity, health and safety concerns. तो देखो, हेल्थ के लिए, उनकी सेफ्टी कंसर्न के लिए, उनकी आइडेंटिटी के लिए कि वो दूर से पहचाने जाएं कि वो इस कंपनी के हैं या इस प्रोफेशन के हैं। जैसे देखिए, अगर हम बात करें कि डॉक्टर्स की, डॉक्टर्स को वाइट कलर का कोट वो पहनते हैं, या पुलिस है, पुलिस की अलग यूनिफॉर्म है, तो किसी को बताना नहीं पड़ेगा कि हाँ ये पुलिस वाले हैं। या <clears throat> और हम अगर बात करें तो नर्सेज हैं, नर्सेज की अलग से ड्रेस कोड होता है, उसी के अकॉर्डिंग ही उनको वो ड्रेसअप पहनना होता है। सो ऑर्गेनाइजेशन की जो ब्रांड है, जैसे मैकडी की मैंने बताया था आपको, उनका एक ब्रांड है, उनका रेड कलर का ही उनका वो टी शर्ट होना चाहिए, वो उनके ब्रांड के कलर को सूट करता है। तो इस तरह से स्टैंडर्ड होते हैं जो हर कंपनी अपने अलग अलग डिसाइड करती है और वही जो वर्कर्स हैं उनको फॉलो करने होते हैं। <clears throat> ओवरऑल अपीयरेंस का मतलब होता है उनका फुल बॉडी का, उनका लुक जो है वो किस तरह से दिखे। The retail staff should maintain their standards of appearance. उनको उसी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग उनको अपना अपीयरेंस जो है वो बनाना चाहिए। The type of work set the formal standards of dress. जिस तरह का वो काम कर रहे हैं वो ही उनके ड्रेसिंग सेंस को डिसाइड करेगा। जैसे हम सिक्योरिटी पर्सनल के बारे में बात करते हैं, जो वॉचमैन हैं या गार्ड्स होते हैं, उनके अलग से एक ब्लू कलर की शर्ट, ब्लैक कलर की पैंट विद कैप, ये सब उनका क्या है, वो standard operating procedure है कि हाँ वॉचमैन को इस तरह का ड्रेसअप होना चाहिए। डॉक्टर्स का अलग है, टीचर्स को कुछ स्कूल्स में जैसे टीचर्स को साड़ी कंपलसरी कर देते हैं, या कोई पर्टिकुलर कलर डिसाइड कर दिया कि इस कलर की साड़ी पहननी है, या बहुत सारे ऐसे प्रोफेशंस होते हैं जिसमें आपको एक पर्टिकुलर ड्रेस के अकॉर्डिंग ही अपना अपीयरेंस बनाना होता है। इवन इसमें हेयर स्टाइल कैसा होना चाहिए, एवरीथिंग इसमें कवर होती है। Number 2, dress code. The employees dress code must be unique in all aspects like age, gender, religion और कल्चर। जो ड्रेस कोड आप डिसाइड करोगे अपनी कंपनी में अपने वर्कर्स का, वो उनकी एज, जेंडर, रिलीजन और कल्चर के अकॉर्डिंग होना चाहिए। जैसे हम पंजाब साइड अगर जाएं तो पंजाब में कुछ एक रेस्टोरेंट है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, मैं वहाँ पर गई थी तो उनमें पूरा जो भी होटल के अंदर जो वर्कर्स थे, जो इवन वेटर से लेकर वॉचमैन या मैनेजर्स, उन सब ने एक पंजाबी वियर अलग से मेंटेन किया हुआ था, जैसे धोती कुर्ता एंड ऑल जो भी होता है। तो ये उन्होंने अपने कल्चर को वहाँ पर रिप्रेजेंट किया। तो इस तरह से बहुत सारे होते हैं जो कुछ प्रोफेशंस या कल्चर को ध्यान में रखकर उनका ड्रेस कोड डिसाइड होता है। Number 3, hair. The hair should be well tied and well coloured. The employees of the store should avoid unnatural hair colour. जैसे आजकल लोग करा लेते हैं ग्रीन येलो बाल करा लेते हैं। इवन मैंने देखा था एक बार किसी ने हरे हरे ग्रीन कलर के भी करा रखे थे, तो वो बहुत ऑकवर्ड लगता है प्रोफेशनल्स के अकॉर्डिंग। लेकिन यही अगर आप बार्बर की शॉप पर जाते हो या सैलून पे जाते हो तो आप देखते हो कि वहाँ पर जो उनके कलर होते हैं बालों के, वो कुछ ज़्यादा ही डिफरेंट होते हैं, बालों का स्टाइल कुछ ज़्यादा ही डिफरेंट होता है, तो वो उनके प्रोफेशन पर सूट करता है। बट रूटीन में जितने भी प्रोफेशंस होते हैं वहाँ पर इस तरह का, जैसे मैंने कुछ एक ड्रॉ करने की कोशिश की है, इस तरह का कलर या इस तरह का डिज़ाइन जो है वो सूट नहीं करता है। जनरली ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हम पर्टिकुलर Retail की बात कर रहे हैं तो Retail स्टोर में, कंपनी में, मॉल में इस तरह का जो हेयर स्टाइल है वो अनअवॉइडेबल है, अवॉइड करना चाहिए हमें। Identity cards with company logo. कुछ कंपनीज अपने एम्प्लॉयज़ को आइडेंटिटी कार्ड ऑफर करती हैं कि आप ये आइडेंटिटी कार्ड पहन के आइए, जिस पर कंपनी का लोगो भी लगा होता है, तो कंपलसरी हो जाता है। इससे कंपनी को अपने एम्प्लॉयज़ की पहचान हो जाती है। ID card mainly include name, photo, job title and designation of employee, तो ये सब उसमें लिखा होता है।
Body language, again the body language of the staff should be impressive. Body language जो है स्टाफ की वो इम्प्रेसिव होनी चाहिए। जैसे आप रेस्टोरेंट में जाओ और कोई वेटर आपके साथ ऐसे ही अनहैप्पी मूड में बैठा हो, उदास आपको खाना परोस रहा है, तो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो उनके जो भी नॉर्म्स होते हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं, आपको उनको फॉलो करना चाहिए। जैसे कि how to stand, how to speak, facial expression कैसा होना चाहिए, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। Cosmetics, the makeup should be sober, not obtrusive और एक्सेसिव। मेकअप जो है वो बहुत ज़्यादा ओवर नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने एक फेस बनाया है, इसमें लिपस्टिक बहुत ज़्यादा डार्क कलर की बना दी है मैंने, तो ओवर मेकअप नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए, सोबर होना चाहिए अकॉर्डिंग टू your profession. इसमें भी अगर हम बात करते हैं ब्यूटी पार्लर्स पर तो वो ओवर करती हैं क्योंकि वो उनके प्रोफेशन को सूट करता है। टैटूज़, जब हम टैटूज़ की बात करते हैं तो जनरली आजकल हम ट्रेंड में भी देख रहे हैं कि बहुत सारे लोगों ने टैटूज़ बनवा रखे हैं, शोल्डर्स पे, आर्म्स पे, वेयर जहाँ भी उनका मन करता है। तो टैटूज़ कोशिश करनी चाहिए कि नहीं होने चाहिए, अगर हों तो उनको कवर कर देना चाहिए। जैसे क्वार्टर, हाफ एंड या full sleeves tattoos must be covered at all time. जैसे आप अपनी शर्ट के ड्रेस के साथ, शर्ट के फुल स्लीव्स के साथ आप उसको कवर कर सकते हो। Precautions to be taken by male staff. तो Retail स्टोर के अंदर मेल स्टाफ को कुछ बातें ध्यान में रखनी पड़ती हैं, वो क्या क्या हैं। The prescribed uniform should be neat and clean and iron. जो भी यूनिफॉर्म ऑफर की गई हो कंपनी में उनको, वो नीट होनी चाहिए, साफ़ सुथरी होनी चाहिए, आयरन की हुई होनी चाहिए। Hair must be short, clean and tidy. Generally boys के तो स्पेशली हेयर जो है वो छोटे होने चाहिए, बिखरे हुए नहीं होने चाहिए, गंदे नहीं दिखने चाहिए। One is expected to have a clean shaven look, तो उनकी शेव नहीं होनी चाहिए, मतलब क्लीन शेव होनी चाहिए, सॉरी बियर्ड वगैरह नहीं होनी चाहिए, ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता है। अगेन प्रोफेशन के ऊपर डिपेंड करता है। Nails should be cut और trimmed neatly at regular interval, specially for males. Males के तो नेल्स जो हैं वो कट होने चाहिए, लंबे लंबे नेल्स नहीं होने चाहिए। Avoid earrings and bracelets during official hours. Gents को ये इयररिंग्स या ब्रेसलेट्स हाथों में पहनते हैं, ये सब नहीं पहनने चाहिए, एटलीस्ट ऑफिशियल आवर्स में तो बिल्कुल भी नहीं। Precautions to be taken by female staff. Female को भी अगर वो प्रोफेशनल है और Retail स्टोर में काम कर रही हैं तो उनको भी कुछ बातें ध्यान में रखनी चाहिए। Number 1, female staff Female staff with long hair should tie their hair at all times during official hours. Official hours में जो भी उनका टाइमिंग होता है, अगर उनके लॉन्ग हेयर हैं तो उनको टाई करके रखना चाहिए, बांध के रखना चाहिए। No flowers hooked at on the hair, जैसे मैंने यहाँ एक लड़की के बालों में फ्लावर्स बनाए हैं, तो इस तरह के फ्लावर्स नहीं होने चाहिए। मैंने इस पर क्रॉस इसीलिए लगाया है ताकि ये नहीं होना चाहिए। Avoid dark colour nail paints and long nails, तो डार्क कलर के नेल पेंट्स या लॉन्ग नेल्स कोशिश करनी चाहिए अवॉइड हो। I think आपको सब बातें समझ में आ गई, बहुत ही जनरल बातें हैं जो हमें, अगर हम जॉब करने जा रहे हैं तो हमें ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। तो thank you for watching my video. Please like, share and subscribe my channel. Thanks.